Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं corona vaccine के बारे में। ठीक है, मैंने कोरोना पे जो है एक ऑलरेडी वीडियो बना दिया था जिसमें मैंने जितने भी एमसीक्यू क्वेश्चंस बन सकते थे, जितने भी exam में पूछे जा सकते थे, वो सारे के सारे करवा दिए थे। ठीक है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उस पर क्लिक करके जो है हमारी वो वाली वीडियोस को देख सकते हैं जिस पे मैंने कोरोना से रिलेटेड जितने भी एमसीक्यू क्वेश्चन थे वो करवाए थे। तो आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ वैक्सीन के बारे में। ठीक है, क्योंकि कई सारी वैक्सीन जो है काफ़ी न्यूज़ में हैं और exam में, कई exam में यहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाता है। तो जितने भी वैक्सीन अभी तक बनी है कोरोना से रिलेटेड, वो सारी वैक्सीन मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये किस देश की हैं और कितनी प्रभावशील हैं, ठीक, और कौन-कौन सी हैं। तो पहला जो है वो है फाइज़र। ठीक है, फाइज़र जो है, फाइज़र बायोटेक, ये जो वैक्सीन है ये तैयार की गई है अमेरिका और जर्मनी के द्वारा। ठीक है, और ये किस प्रकार की है, तो ये एम आर एन ए प्रकार की है और ये कितनी प्रभावशील है, तो मानव पर ये जो है 95% प्रभावशील है। नेक्स्ट जो वैक्सीन है वो है मॉडर्ना। ठीक है, मॉडर्ना जो है ये अमेरिका के द्वारा तैयार की गई है और ये जो ह्यूमन पर जो प्रभावशील है इसका ये 95% जो है इफेक्टिव है। जबकि बात करें अगर ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनिका जेनिका जो ये वैक्सीन है ये यूके के द्वारा तैयार की गई है। ठीक है, यूनाइटेड किंगडम के द्वारा और स्वीडन के द्वारा तैयार की गई है और ये 90% जो है प्रभावशाली है। ठीक है, नेक्स्ट स्पुतनिक, ये कई बार exam में पूछी जा चुकी है, याद रखना। स्पुतनिक 5 ये जो वैक्सीन है ये रूस की है। ठीक है, और ये 92% जो है कारगर है मानव पर। ठीक है, प्रकार मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, यहाँ पे लिखा हुआ है वायरल फैक्टर वाला है। ठीक है, इनएक्टिवेटेड वायरस, ये इसके प्रकार हैं। नेक्स्ट है, अगर मैं बात करूँ कोरोना वैक की, तो कोरोना वैक जो है वो चाइना के द्वारा तैयार की गई है। ठीक है, और ये जो है 50 से 83% कारगर है या कहें कि प्रभावशील है। नेक्स्ट है सीनोफार्मा, सीनोफार्मा चीन के द्वारा तैयार की गई है, ये 80% कारगर है। और जॉनसन एंड जॉनसन की जो वैक्सीन है वो अमेरिका के द्वारा तैयार की गई है। ठीक है, तो ये 66% कारगर है। नोवा वैक्सीन की अगर मैं बात करूं तो नोवा वैक्सीन अमेरिका की है। ठीक है, और कितनी कारगर है आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है कैनसिनो बायो। ठीक है, कैनसिनो बायो जो है ये चाइना के द्वारा तैयार की गई है, ये छियासठ प्रतिशत जो है कारगर है। कोविशील्ड की बात करें तो कोविशील्ड भारत की है। ठीक है, और ये बासठ प्रतिशत कारगर है। कोवैक्सीन जो है ये भी भारत की है और ये 80% कारगर है। ठीक है, तो ये सभी वैक्सीन्स मैंने आपको बता दी। और वो वाली वीडियो अगर आपने नहीं देखी है कोरोना के ऊपर जितने भी मैंने एमसीक्यू बनाए थे, तो आप उसे ज़रूर देख लें। ठीक है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं इसको दे दूंगा। सो मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.